यह वीडियो मोस्ट इंपोर्टन होने वाली है हमारे डियू एसल एंसेव फॉलेज इस्टोरेंट के लिए जो सेमेश्टर फोर के बीए प्रोग्राम के हैं और जो आपकी हिस्ट्री सब्जेक्ट है आपकी एस इसी में जो आपने हिस्ट्री ले रखा है अभिलेगर है और सं इन यहां पर सभी इपंपोर्टन लिए और इस बहुत इन नाइनटी पसंट की जो सबस्थ्ologies आखण में को मिलेगे तो चली कोशन देखें सबसे पहले जो आपकी इस्टु परोटटन देखेंग और कोशन देखेंगे था धाले तो आपको रहा है कि आसे समझ जे अरो जो इसके परकार सांगरे का उल्हे कि आपको जो अपका कोश्टर में 2 इन तीनों के भीच में आपको बताना हैं को इस चर्चा करें जो कि उत्पति और भिकास कैसे हुआ यह बता ना है कोर्शन फाइप में आपको बताना है जो अभिले गरेण और सांगराले के महत और कारी का वर्णा किजिए महत और कारे क्या क्या है इनके question six है पुसकाले सब्द का आथ क्या है पुसकाले के महत अहम कारे को वताईए तू इस six question है यूनिट आपके first के important है and second unit के देख लीजिए important question आपके सामने भारत में पुरा तात्पिक और सांस्किति ज्ञान के विकास का वर्णर कीजिए नहित पूर्व गर्यों को ध्यान में रखते हुए उनके यूगदान के मूल्यों का आउलोकन करने में साहिकता करे और जो आपका unit second का chapter second है इसके important question देख सकते हैं आपके सामने हैं आप अभिलेगरे को किस परकार परिभासित करेंगे भारत में अभिलेगो के विकास को निरूपित कीजिए question 10 भारत में राष्टे धरोर की सारक्चक के रूप में सांगहाले की भूमिका को परिभासित कीजिए question 11 रिकोर्ड और डस्ताविस क्या है अधिकारियो रिकोर्ड और छानिक रिकोर्ड में अंतर बताईए question 12 डिजिटल पुस्काले किसे कहते हैं इसके लाव और हानिया बताईए question 13 ने साही पूर्वगरो ने अभिलेगों की रख रखाओ को कैसे परभाबित किया question 14 ने पनेवेशिक और उत्तर पनेवेशिस काल के मढ्ण के मध्यम से अभिलेग का विकास कैसे हुआ तो जो इनके विकास वह करें बताना है question 15 ने आदुनिक काल में सांगरे का विकास का उलेग कीजिए तो इसका विकास केसे हुआ और आपका जो यूनिट होड यहां से स्टार्ट होने चारा है इसके इंपोर्टन कोर्षन देखिए अभिलेखों को एकत करने और सारच्चत करने की प्रकिरिया का उलेख कीजिए राष्टे पांडूलिपी मिशन के तहत राष्टे सचितन के उद्देशे और कारे बताईए कोर्षन अठारा जो डिजिटल अभिलेख से आप क्या समझते है इसके द्वारा अतित का अधियन करने में क्या सुविधाय होती है कोर्षन नमबर जो आपका 19 बनता है भारत में किसी एक अभिलेख अत्वा सांगरे के वरन में आपको क्या सीखने को मिलता है कोर्षन जो आपका 20 भारत की इतिहास लेकन अभिलेखों की भूमिका पर एक निबंद लिखे कोर्षन 21 प्रालेखन से आप क्या समझते है अभिलेख गारो अर्थवा सांगरे प्रालेखन की प्रकिरिया का वर्न कीजिए और जो लास्ट कोर्षन आपका टिपने करना होता है चार पॉइंट लिए किसी दो पर करना होगा मेडिया हुए अभिलेख और राष्टे सांगराले नई दिल्ली जो सांगरे अथवा अभिलेख के लिए प्रासिक्षन अभिलेखरा के परकार तो यह आपर फाइनली इंपोर्टन कोर्षन खतम हो चुके तो वीडियो अच्छ कि अब्स पढ़िए और यह झार हो जो सा टतीओ के लिए लिए और यह ंता हुज आविलेखरा के लिए बाईगा और तो ऑर राष्छारा और यह झाप वेदिया।